मूम से बद्बू ये मसाला करे मिंटो में दूर तंबाकों के इस्तिमाल से कई तरह के रोग जन्म लेते हैं यह मूम की बद्बू का भी कारण बनता है मूम से बद्बू का मुख्य कारण खराब खाने की आदते और अन्य स्वास्ते संबंदी मामले हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम में इंफेक्शन, क्रोनिक साइनसाइटिस, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, डाइबिटीज, कैस ट्रोइंटेस्टाइनल की समस्याएं किद्नी तथा लिवर ओग की वजह से भी मूम से बद्बू आती है अदरक और दालचीनी इन दोनों नीचुरल उपचार का एक साथ इस्तिमाल करने से मूम की बद्बू से छुटकारा पाने में सहायता मिल सकती है अदरक में सक्रिय घटक जिंजरोल, बैक्टीरिया को नश्ट कर देता है यही बैक्टीरिया मूम में बद्बू कारण बनता है इसके लिए आप एक कप पानी को उबालने के बाद उसमें 15 ग्राम दालचीनी और 5 ग्राम अदरक डालिए इसके बाद इसे 5 मिनट तक गर्म होने दीजिए आप इस पेको दिन में 3 बार पी सकते हैं आप चाहे तो इसे माउथ वॉष के रूप में भी उप्योग कर सकते हैं शहद और दालचीनी मूम से बद्बू के इलाज के लिए आप शहद और दालचीनी का इस्तिमाल कर सकते हैं शहद का एंटी माइक्रोबायल गुन बैक्टीरिया से छुटकारा पाने में बहुत प्रभावी है जो बुरी सांस या मूम की बद्बू का कारण है इसके लिए आप 75 ग्राम शहद लीजिए और उसमें 15 ग्राम दालचीनी को मिलाएं खाना खाने के बाद इसमें एक चम मच लीजिए इसके अलावा आप इसका इस्तिमाल पेस्ट के रूप में भी कर सकते हैं दालचीनी के फाइदे पाचन तंत्र के लिए पाचन तंत्र को बहतर करना है तो दालचीनी का इस्तिमाल कीजिए यदि पेट का कोई रोग हुआ हो या इंफेक्शन हो तो दालचीनी की चाय का सेवन करना चाहिए डायरिया होने पर आधा चम्मच दालचीनी दही में मिला कर पीना चाहिए हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखे उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आएं तो हमें कमेंट द्वारा जरूर बताएं और हमारे चैनल को वह अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाश्मी.com चैनल और हाँ बेल आइकोन जरूर दबाएं ताकि आप हाश्मी.com की हिल्थ संबंधी जानकारियों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं